मेरे प्यारे देशवासियों, जब एक निष्ट प्रयास होता है, नेक नियत से काम होता है, तो उसके परणाम भी मिलते हैं, इसका एक बहतरीन उधारन सामने आया है असम से. असम का नाम लेते ही, वहां के चाय बागान और बहुत सारे नेशनल पार्क का ख्याल आता है, साथी एक सिंग वाले गेंडे एनि वन हों ड्राइनो की तस्वीर भी हमारे मन में उभरती हैं, अब सभी जानते हैं कि एक सिंग वाला गेंडा हमेशा से असमिया संस्कृति का हिस आरिका जी का ये गीत हर एक कान में गुंचता होगा। साथियों, इस गीत का जो अर्थ है वो बहुत सुसंगत है। इस गीत में कहा गया है काजी रंगा का हरा भरा परिवेश, हाथि और भाग का निवास, एक सिंग वाले गेंडे को पृत्वी देखे, पक्षियों का मधुर कल्रव सुने। असम की विश्व प्रसिद्ध हद करगा पर बुनी गई मुंगा और एरी की पोशाकों में भी गेंडों की आकृति दिखाई देती है। असम की संस्कृति में जिस गेंडे की इतनी बड़ी महिमा है, उसे भी संकटों का सामना करना पड़ता था। वर्थ 2013 में 37 और 2014 में 32 गेंडों को तसकरों ने मार डाला था। इस चुनवती से निपटने के लिए पिछले सात वर्सों में असम सरकार के विशेश प्रयासों से गेंडों के सिकार के खिलाप एक बहुत बड़ा अभियान चलाया गया। पिछले 22 सितंबर को वर्ड राइनो डे के मोके पर तसकरों से जब तक किये गए 24 सो से जादा सिंगों को जना दिया गया था। यह तसकरों के लिए एक सक्त संदेश था। ऐसे ही प्रयासों का नतीजा है कि अब असम में गेंडों के सिकार में लगातार कमी आ रही है। वहीं 2020 में दो और 2021 में सिर्फ एक गेंडे के सिकार का मामला सामने आया है। मैं गेंडों को बचाने के लिए असम के लोगों के संकल्प की सरहना करता हूँ।